यह नाम सुनते ही आज कल क्या हो रहा है बहुत सारे लोगों के अंदर एक खौफ पैदा हो रहा है राजस्थान के करणिस्दा के लिए क्यूंकि करनिस्दान ने ओलेड़ी डिकलियाट कर दिया है पदमावती फिल्म को बक्षा नहीं जाएगा अगर किसी भी तरीके का इसमें गलत हुआ तो राजबूत करने से ना पुरा भारत का राजबूत अब नहीं छोड़ेगा 2008 में हमने करनी से ना नहीं इसे गाजस्तान में आज तक जोदा अगबर रिलीज नहीं होने थी और करनी से ना जब ही संजा लिला भनसाली का नाम सुनते है या पदमावति फिल्म का नाम सुनते है तो वो लोग तो ऐसे ही भरक जाते हैं क्योंकि वो लोग का विश्वास है कि ये फिल्म राजबूत कल्चर को ठीक तरह से दिखाए नहीं गया है और गुम्रहा भी किया गया है जब बदले के आग पूरा देश में फैल रहा था पदमावती के ट्रेलर रिलीस करने के बाद सिंसर बोड ने ये फिल्म रिलीस पे लगा दिया रोक उसके बाद पांच परिवर्तन करने के लिए बोला गया था वायकॉम 18 प्रोडेक्शन वालों को और क्या-क्या परिवर्तन किया गया है उसका रिलेटेड मैं एक वीडियो बना चुका हूँ आप उपर वो आई बटन में देख सकते हैं और वो वीडियो भी काफी पॉपुलर हुआ है लगबग हाफ मिलियन लोग वो देख चुके हैं परिवर्तन के बाद कोई भी सिनमा हॉल गुजराट, मद्धपदेश और राजस्तान में ये फिल्म रिलीज करने के लिए डर रहा है क्योंकि वो लोग सोच रहे हैं अगर ये फिल्म वहाँ पर रिलीज होगा तो राजपूत लोग शायद वहाँ पर फिट से तोरफोर्क कर सकते हैं तो इसी के चलते वाइकॉम 18 प्रोडेक्शन हाउस फिल्म रिलीज होने से पहले एक स्पेशल शो का आयोजन किया था जाप और वे लोग करनी सेना के मिंबर को आने का निमंतरन दिये थे और करनी सेना के तरफ से शूरेस चाबान के ये इन्विटेशन एकसेप्ट किया और 40 मिंबर के साथ वो गए थे ये फिल्म का प्री रिलीज देखने के लिए पूरा फिल्म देखने के बाद उन लोगों को एक ही बात कहना था देखिए वो लोग क्या कहे हैं सूरेस चाबान के ने और भी बताया है कि वो लोग जो मांग रहे थे मापदमावती को ठीक तरा से दर्शाय जाए ये मानकर प्रोडक्शन हाउज ने उनका लवस बाई लवस माना और ये फिल्म को दुबारा एडिट किया और अभी करणी सेनाओ को कोई प्रोडलेम नहीं है कि ये फिल्म रिलिस किया जाए घूमर सौंग में दिपिका पाडुकन के बॉड़ी एडिट करके कवर हब किया गया है वो लोग और भी बताये हैं कि पहले भी ऐसे बहुत सारे फिल्म आ चुक है जो कि इतियास को विक्रित रूप से दिखाया है वो इतियास हम दौराना नहीं चाते हैं तो इसलिए हम लोग ने ये प्रोटेस्ट किया है तो क्या आप जाएंगे ये फिल्म देखने के लिए वैसे ही इतना हुर्दं के लिए अल्रेडी फिल्म हिट हो चुके है हीलीज होने से ही पहले मुझे बिश्वा से कि ये फिल्म पहले दिन ही 30 करोग का आखरा पार कर लेगी तो आप लोग जा रहे हैं ना देखने के लिए आप अपना मीठे मीठे कॉमेंट से मुझे और अपने दोस्तों को बताइए कि आप लोग ये फिल्म देखना चाहेंगे या नहीं और ये भी बताइए कि ये फिल्म हिट होगा या फ्लॉफ होगा मुझे इंतिजा रहेगा आपका मीठे मीठे कॉमेंट का तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक जरूर कीजिएगा अगर बुरा लगा है तो डिसलाइक जरूर कीजिएगा हम लोग गरीब आदमियों को मुफ्त में खाना, दवाई और कपरे देते हैं यहाँ पर जितना ज़्यादा सब्सक्राइब एर होगा हम उतना ज़्यादा गरीब आदमी को मदद कर सकेंगे तो आप लोगों का हाथ जोर के भिंती है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजी और किसे गरिब के मुँ में हसी लाईए